तो वेलकम ऑल, आप सबका स्वागत है बुक वन के Chapter 3 सेशन 2022 और 23 समकालीन दक्षिण एशिया, CONTEMPORARY SOUTH ASIA. बेसिकली इस वीडियो को और या इस सेशन को मैं इसलिए अलग से स्टार्ट कर रहा हूं कि इसमें सीबीएसई में कुछ चैप्टर नए ऐड हुए हैं और कुछ चैप्टर्स में आप ये कह सकते हो कि टॉपिक नए ऐड हुए हैं या टॉपिक का जो सीक्वेंस था वो काफी चेंज हो गया है। तो इस हिसाब से मैंने 2022-23 सेशन के अकॉर्डिंग इसको बना रहा हूं। हालांकि आप सोचोगे कि इससे पहले वाले चैप्टर कहाँ हैं, तो इनके जो पहले वाले चैप्टर हैं जैसे कि आपका है सत्ता के नए केंद्र और इससे पहले दो ध्रुवीयता का अंत, जो इस बार सीबीएसई ने पहला चैप्टर कर दिया उसको, वो वाले चैप्टर्स के टॉपिक में और उस चैप्टर में कुछ चेंजेस नहीं है, तो उनको आप चैनल पे इजीली देख सकते हैं। हाँ, सीक्वेंस में थोड़ा अंतर हो सकता है, लेकिन चैप्टर का नाम और टॉपिक सेम है, तो आप उनको as it is same to same देख सकते हैं। अब आपके दिमाग में एक क्वेश्चन आ सकता है कि ये जो समकालीन दक्षिण एशिया वाला ये Part 2 क्यों करा रहा हूं। Part 1 का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और थंबनेल में चेंज कर दूंगा, वो एज इट इज है। जो पहले मैंने वीडियो में कराया है वो सेम का सेम है, उसमें कोई चेंज नहीं है। Part 2 से लेकर आगे जहां जहां चेंज है वो मैं आपको करा दूंगा और इस पूरे चैप्टर का पार्ट वाइज जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में भी दूंगा हर वीडियो के, और थंबनेल में भी ऐड कर दूंगा या थंबनेल में भी एडिट कर दूंगा। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, समकालीन दक्षिण एशिया, CONTEMPORARY SOUTH ASIA का ये Part 2। तो सबसे पहले आएगा आपका दक्षिण एशिया में संघर्ष, कॉन्फ्लिक्ट्स इन साउथ एशिया। अगर आप दक्षिण एशिया को देखो तो यहाँ बहुत से संघर्ष या स्ट्रगल या कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, तथा ये एक ऐसा क्षेत्र है या एक ऐसा रीजन है जिसमें कई बड़े अंतर्राज्यीय इंटरस्टेट और कई बड़े अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल संघर्ष या स्ट्रगल कॉन्फ्लिक्ट हुए हैं। यहाँ के कुछ क्षेत्र, कुछ क्षेत्र क्या ज्यादातर क्षेत्र वैश्विक आतंकवाद जो इंटरनेशनल टेररिज्म है उसका केंद्र या सेंटर बन चुके हैं। स्पेशली आप दक्षिण एशिया के कुछ देश ऐसे देखेंगे जो आतंकवाद फैलाते हैं, जैसे पाकिस्तान जैसे, और कुछ देश है जो इससे पीड़ित है जैसे इंडिया, और कुछ देश ऐसे हैं जो और ज्यादा पीड़ित होते जा रहे हैं या वहां पर अब आतंकवाद धीरे-धीरे और पैर पसार रहा है। तो आतंकवाद की वजह से साउथ एशिया बहुत ज्यादा यूं कह लो कि स्ट्रगल या कॉन्फ्लिक्ट को झेल रहा है। आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट डेटाबेस के अकॉर्डिंग 9 दक्षिण एशियाई आंतरिक और अंतर्राष्ट्रीय स्ट्रगल या संघर्ष हुए हैं। दक्षिण एशिया में होने वाले प्रमुख जो संघर्ष या यूं कह लो स्ट्रगल है वो निम्नलिखित हैं। इन तीन कारण या यूं कह लो तीन प्रकार के आप कॉन्फ्लिक्ट या संघर्ष साउथ एशिया में पाएंगे। पहला है ऐसे संघर्ष जो वैश्विक राजनीतिक एवं विकास संबंधी गत्यात्मक के कारण हुए हैं।
दूसरा है ऐसे संघर्ष जो अंतर्राज्यीय दखल के कारण होते हैं, और तीसरा ऐसे संघर्ष और कॉन्फ्लिक्ट जो सामाजिक सांस्कृतिक चूक से होते हैं। तो ये तीन प्रकार के स्ट्रगल आप कॉन्फ्लिक्ट दक्षिण एशिया में पाते हैं। तो ये इसका एक इंग्लिश कन्वर्जन है जो मैंने ऊपर पॉइंट्स बताए हैं। तो जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं, अगर उनको लैंग्वेज में कुछ खास प्रॉब्लम आए तो आप इसको एज इट इज उतार सकते हैं। एक्सप्लेनेशन जो मैंने आपको दिया वो वही रहेगा। इसके बाद आपका आएगा दक्षिण एशिया में होने वाले प्रमुख संघर्ष। जो साउथ एशिया में ज्यादा संघर्ष हुए हैं वो किस प्रकार के हुए हैं और कितने हुए हैं, तो वो कंट्री वाइज मैं आपको कराऊंगा। तो सबसे पहले है भारत इंडिया के संघर्ष। सबसे पहले इंडिया का पार्टीशन या भारत का विभाजन 1947, फिर भारत पाक युद्ध 1947। बेसिकली ये कश्मीर को लेकर जो युद्ध हुआ था वो है, कभी-कभी इसके लिए 1947 और 48 दोनों ईयर को बोला जाता है। ऑपरेशन पोलो 1948, ऑपरेशन विजय 1961। इस ऑपरेशन विजय को लेकर एक बात बता दूं, कारगिल जो वॉर हुई थी उसका भी जो कोड नेम था वो ऑपरेशन विजय था। बेसिकली ऑपरेशन विजय ये वाला जो 1961 वाला है, अगर ये आता है तो ये कारगिल वॉर के साथ इसको मिक्स मत करना। ये जो गोवा, दमन दीव, लक्षद्वीप को इंडिया में मर्ज किया गया था, विलय किया गया था, उससे संबंधित है। तो इसको लेकर थोड़ा क्लियर कर रखना ऑपरेशन विजय। ज्यादातर ऑपरेशन विजय अगर आपसे पूछा जाएगा तो वो 99 की कारगिल वॉर को लेकर होगा, 1999 वाली कारगिल वॉर जो हुई थी। इसके बाद भारत चीन संघर्ष 1964, यहां ये गलती से लिखा गया है, ये 62 है, तो स्टूडेंट्स को जरूर सही कर लेना। भारत चीन युद्ध भी हुआ था, उसी को भारत चीन संघर्ष भी बोला जाता है। तो ये 1964 नहीं है, ये 1962 है। इसके अलावा भारत पाकिस्तान युद्ध, ये भी 67 गलत लिखा गया है यहां पर, ये 65 है, जो कच्छ के रन को लेकर विवाद हुआ था। तो प्लीज इन दो को, शायद मैं जब स्लाइड में उतार रहा था तो उसके बाद ये अपने आप ऑटोमेटिक चेंज हो गया, पता नहीं कैसे, लेकिन इस भारत चीन युद्ध को 1962 कर लेना और भारत पाकिस्तान युद्ध ये 1965 कर लेना। और ये वाला जो 65 की वॉर हुई थी ये कच्छ के रन के लेकर जो विवाद था उसको लेकर हुई थी। इसके अलावा भारत पाकिस्तान युद्ध 1971, सियाचिन संघर्ष, सियाचिन ग्लेशियर जो हमारा बिल्कुल आप देखते हो कश्मीर में ऊपर ऊपर बिल्कुल बर्फीला क्षेत्र है, उसको लेकर पाकिस्तान से काफी संघर्ष या कॉन्फ्लिक्ट हुआ था 84 में। ये 84 और 85 में भी छुटमुट हुआ था। तो ये सियाचिन संघर्ष बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखना। ऑपरेशन ब्लू स्टार 1984, श्रीलंका में जो तमिल को लेकर सिविल वॉर हुई थी तो ये उसको लेकर है। इसमें इंडिया ने इंटरफेयर किया था। इंडिया ने अपनी शांति सेना पीस आर्मी को भेजा था 1987 से 1990। मालदीव कूप 1998, जम्मू कश्मीर में संघर्ष, बेसिकली इसमें ईयर इसलिए नहीं लिखा है क्योंकि ये अगर आप देखो तो 1980 से लेकर आज तक ही कॉन्फ्लिक्ट या संघर्ष का क्षेत्र बना हुआ है। हालांकि धारा 370 हटने के बाद काफी ज्यादा वहां पर परिवर्तन या चेंजेस मिले, लेकिन संघर्ष या स्ट्रगल तो अभी भी चल रहा है। तो ये देख लो आप, 42 साल के करीब हो गए हैं यहाँ संघर्ष या स्ट्रगल चलते हुए। और यहाँ संघर्ष या स्ट्रगल का मेन कारण है पाकिस्तान के द्वारा फैलाया गया आतंकवाद। इसके अलावा कारगिल युद्ध, कारगिल युद्ध को मैंने आपको पहले भी बताया था, ऑपरेशन विजय के नाम से भी जाना जाता है 1999। तो ये भारत के कुछ प्रमुख संघर्ष या स्ट्रगल है जो देखने को मिलते हैं। इसके बाद आएगा पाकिस्तान के संघर्ष या स्ट्रगल्स। भारत का विभाजन, बेसिकली जब भारत का विभाजन हुआ था तो पाकिस्तान विभाजन के बाद ही बना था। इसके अलावा भारत पाकिस्तान युद्ध और संघर्ष, इसमें आप बहुत सारे युद्ध संघर्ष लिख सकते हैं। 47, 48 कश्मीर वॉर, 65 की भारत पाकिस्तान युद्ध। इसके बाद बांग्लादेश स्वतंत्रता संग्राम जो 1971 में हुआ। इसके अलावा वजीरिस्तान बलूचिस्तान संघर्ष 2004, पाकिस्तान में अपार 2007, और अगर आपको याद हो तो अभी भी वहां पर एक संघर्ष चल रहा है 22 2022 में बलूचिस्तान में। अभी मैं आपको बिल्कुल करंट बता रहा हूं, पाकिस्तान के किसी जनरल रैंक के एक वहां पर हत्या हुई है। इसके अलावा राजनीति में भी उथल पुथल है, इमरान खान की सरकार गिर गई है। और राजनीति को लेकर जो करंट अपडेट है, मैं आने वाले जो पाकिस्तान वाला टॉपिक है इसी चैप्टर में अगली वीडियो में उसमें और ज़्यादा क्लियर कर दूंगा। इसके बाद आएगा अफगानिस्तान। अफगानिस्तान सिविल वॉर 1989 से लेकर 2001। बेसिकली अफगानिस्तान में तो अब भी आप देखते हो हालात है, तालिबान की सरकार आ गई है, अमेरिका की सेना चली गई है, तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है। और अफगानिस्तान में युद्ध बहुत सारे वहाँ पे ऑपरेशंस हुए हैं, युद्ध हुए हैं और ये चलता ही रहता है। खास करके अगर आप देखोगे तो 9/11 की घटना के बाद अफगानिस्तान में अमेरिका ने जो वॉर की 2001 में, वो उसके बाद से लेकर अफगानिस्तान में काफ़ी ज़्यादा संघर्ष स्ट्रगल देखने को मिला है। इसके बाद आएगा बांग्लादेश के संघर्ष या कॉन्फ्लिक्ट या यूं कह लो कि स्ट्रगल। बांग्लादेश स्वतंत्रता युद्ध, फ्रीडम स्ट्रगल या फ्रीडम वॉर 71, साम्यवादी इमरजेंसी, कम्युनिज्म इमरजेंसी 1972 से 75 और बांग्लादेश राइफल्स क्रांति।
इसके बाद आएगा नेपाल का जो स्ट्रगल है या संघर्ष, नेपाल सिविल वॉर 1996 से 2006 तक। इसके बाद आएगा श्रीलंका का जो संघर्ष या स्ट्रगल है, इसमें श्रीलंका की सिविल वॉर, सिविल युद्ध आएगा जो बहुत लंबे समय तक चला। बेसिकली क्या है कि वहाँ तमिल जो लिट्टे हैं उनका स्ट्रगल श्रीलंका की गवर्नमेंट या आर्मी से डायरेक्ट चला था। तो 1986 से लेकर ये लगभग 2009 तक चला। अभी भी वहाँ इसको लेकर कॉन्फ्लिक्ट है, लेकिन अब तो इस कॉन्फ्लिक्ट से भी बड़ा कॉन्फ्लिक्ट आप सबको पता है कि वहाँ पर जो इकोनॉमिक हालात है या यूं कह लो कि इनकी अर्थव्यवस्था बिल्कुल एकदम चरमरा सी उठी है, जो आर्थिक संकट आया वो ज़्यादा बड़ा हो चुका है। तो 86 से लेकर लगभग 2009 तक वहाँ पे सिविल वॉर की स्थिति रही और तमिल और जो श्रीलंका की गवर्नमेंट है उनमें सीधा वॉर या यूं कह लो संघर्ष चलता रहा। इसके अलावा आएगा दक्षिण एशिया में शांति स्थापना के लिए जो निम्नलिखित सुझाव हैं वो दिए जा सकते हैं। राष्ट्रीय, राज्यीय और स्थानीय स्तर पर लोकतांत्रिक प्रणाली को मजबूत करना या स्ट्रॉन्ग करना, परस्पर बातचीत करके समस्याओं का हल खोजना, जातीय और धार्मिक परिवादों शिकायतों का राजनीतिक समाधान करना, कानून के शासन को मानना और अल्पसंख्यकों के साथ होने वाली हिंसा को रोकना। तो इस प्रकार के कदम उठाकर दक्षिण एशिया में संघर्ष या कॉन्फ्लिक्ट या यूं कह लो कि स्ट्रगल्स को रोका जा सकता है। यह है इसका इंग्लिश कन्वर्जन जो मैंने अभी आपको पॉइंट्स ऊपर बताए हैं, इनको इंग्लिश वाले स्टूडेंट एज इट इज उतार सकते हैं। इसके बाद आएगा साउथ एशिया में या दक्षिण एशिया में शांति हेतु किए गए प्रयास, जो एफर्ट्स किए गए हैं पीस को मेंटेन करने के लिए साउथ एशिया में। पहला, पाकिस्तान में 2014 में पेशावर में एक सैनिक स्कूल पर बड़ा आतंकी हमला हुआ जिसमें 141 लोग मारे गए थे और खासकर की यह बात है कि इसमें 132 स्कूली बच्चे मारे गए थे या बच्चे शामिल थे। तो 141 में से 132 बच्चे मारे गए थे और इस घटना की बहुत निंदा भी हुई थी। इस घटना के बाद पाकिस्तान द्वारा आतंकवादियों के विरुद्ध कठोर कदम उठाए गए और आतंकवाद को, टेररिज्म को समाप्त करने के लिए, बिल्कुल टर्मिनेट करने के लिए एक कार्य योजना प्रस्तुत की गई। पाकिस्तान का एक यह ऐतिहासिक या कह लो हिस्टोरिकल कदम या स्टेप था। इस कार्य योजना की अनेक विशेषताएं हैं, जैसे 20 सूत्रीय योजना या प्लान के रूप में भी इसे जाना जाता है। जिन व्यक्तियों के विरुद्ध आतंकवादी घटनाओं में शामिल होने के आरोप हैं उन्हें सीधा मृत्युदंड या यूं कह लो कि डेथ पेनल्टी का प्रावधान प्रोविजन इसमें रखा गया। तो आप देख सकते हैं कि ये काफी हद तक एक बड़ा स्टेप था साउथ एशिया के जो देश है पाकिस्तान में टेररिज्म को रोकने के लिए और पीस या शांति को स्थापित करने के लिए।
दूसरा जो एफर्ट है वो है आतंकवादियों को दंडित करने के लिए, पनिश करने के लिए सैनिक अधिकारियों के नेतृत्व में। बेसिकली क्या है कि जो अदालत या यूं कह लो कि आपको कोर्ट मिलेगा उसमें सिविल जज मिलेंगे, तो आतंकवादियों को पनिश करने के लिए एक स्पेशल यूं कह लो कि सैनिक अधिकारी जो मिलिट्री ऑफिसर्स या ऑफिशियल्स हैं उनके लीडरशिप में, नेतृत्व में विशेष अदालतों की स्थापना या यूं कह लो एस्टेब्लिशमेंट की गई। नेक्स्ट है आतंकवाद को रोकने के लिए विभिन्न संगठनों को प्रभावशाली बनाया गया, जो और डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको और ज्यादा प्रभावशाली बनाया गया, उनको और ज्यादा इफेक्टिव बनाया गया। और किसी भी प्रतिबंधित संगठन, ऐसे कुछ संगठन हैं जो अलगाववाद को, सेपरेटिज्म को जन्म देते हैं या उसको बढ़ावा देते हैं, आतंकवाद को बढ़ाते हैं, उनको प्रतिबंधित किया गया, उनको बैन किया गया, प्रोहिबिटेड किया गया और उनको कार्य करने की अनुमति नहीं दी जा रही है। इसके बाद आएगा फोर्थ पॉइंट, उन समाचार पत्र पत्रिकाएं, ऐसी बहुत सारे आप देखोगे कि पेपर्स हैं, पैम्पलेट्स हैं, पत्र पत्रिकाएं, मैगजीन निकलती हैं जो धार्मिक तौर पर या यूं कह लो कि किसी की मेंटेलिटी को संकीर्ण बनाती है, छोटा सोच या छोटी सोच की बातें करते हैं, जो यूं कह लो इंटॉलरेंस, असहिष्णुता तथा घृणा, एक हेट को बढ़ावा देते हैं, जिनके अंदर हेट स्पीच होते हैं, ऐसे पेपर्स को, मैगजीन्स को, पत्र पत्रिकाओं को प्रतिबंधित किया गया है, उनके ऊपर बैन लगाया गया है, प्रोहिबिटेड किया गया है। इसके अलावा अब हम सब जानते हैं कि इंटरनेट और सोशल मीडिया, ये दोनों किसी भी तरह से आप ये मान लो कि ये दोनों को निगरानी रखना बहुत जरूरी हो गया है, क्योंकि देखो सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म हो गया कि यहाँ पर आप बहुत जल्दी खबर को एक दूसरे पे फैला सकते हैं। लेकिन क्या है कि कुछ एंटी सोशल जो असामाजिक तत्व हैं इंटरनेट का और इस सोशल मीडिया का, इस प्लेटफॉर्म का जो यूज है वो गलत अफवाहें जो र्यूमर्स हैं उसको फैलाकर देश में गलत घटनाओं को अंजाम देने के लिए करते हैं। कई बार ऐसी घटनाओं को वो बताते हैं जो हुई भी नहीं है। इससे क्या होता है कि भय का, एक फियर का, आतंक का, टेरर का माहौल या वातावरण बन जाता है। तो ऐसे इंटरनेट और सामाजिक मीडिया जो आप कह लो सोशल मीडिया पर निगरानी की जा रही है, उनको मॉनिटर किया जा रहा है और आतंकी संचार नेटवर्क को समाप्त किया जा रहा है। इसके बाद आएगा भारत बांग्लादेश के जो चटगांव वाला क्षेत्र है, जो रीजन एरिया है और मोगला पतन है, वहां पर भारत की वस्तुओं को उत्तर पूर्वी राज्यों में भेजा जा रहा है। देखो भारत को जो नॉर्थ ईस्ट का जो एरिया है, क्षेत्र है, ये भारत से काफी लैंड के जरिए ज्यादा नहीं जुड़ता, क्योंकि अगर भारत को इनके कोने-कोने में जाना है तो भारत को लैंड से, सड़क से इतना ज्यादा अभी हमारा जो यातायात है, ये कह लो कि ट्रांसपोर्ट है, इतना डेवलप नहीं हो पाया, क्योंकि जो एरिया है वो काफी टफ रीजन है। तो भारत ने क्या करा है, बांग्लादेश के साथ काफी अच्छे संबंध बनाकर या रिलेशन बनाकर भारत ने बांग्लादेश के जो बंदरगाह है वहां से डायरेक्ट जो पोर्ट्स हैं जैसे कि चटगांव का और मोगला का, यहाँ के बंदरगाह पोर्ट से डायरेक्ट वस्तुओं को, यहाँ मैं क्लियर कर दूं, केवल वस्तुएं जो खान पान की वस्तुएं हैं, राशन है और इसके अलावा जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं या देश के डेवलपमेंट के लिए चीज़ें हैं जिसमें किसी भी प्रकार का मिलिट्री इक्विपमेंट, सैन्य साजो सामान नहीं है, वस्तु है केवल जो विकास के लिए या वैसे ज़रूरी है, उनका उत्तर पूर्वी राज्यों में उनको वहां से भेजा जा रहा है। 2015 में भारत के प्रधानमंत्री ने बांग्लादेश की यात्रा के दौरान कोलकाता और त्रिपुरा के बीच बस यात्रा की शुरुआत की है, जो ढाका होकर, जो बांग्लादेश की कैपिटल है, वहां से होकर जाएगी। तो ये काफी अच्छा स्टेप है इंडिया और बांग्लादेश के रिलेशंस को सुधारने के लिए। आप इस पॉइंट का जो यूज है भारत बांग्लादेश के रिलेशन में भी कर सकते हैं, काफी अच्छा पॉइंट है ये, वहां पर भी यूज हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट इसमें आएगा, भारत और बांग्लादेश के मध्य जल बंटवारे को लेकर, जो बेसिकली क्या है, गंगा और ब्रह्मपुत्र दो नदी के जल के बंटवारे को लेकर भारत, भारत और बांग्लादेश में थोड़ा यूं कह लो कि मतभेद रहता है। तो 80 के दशक में समस्या उत्पन्न हुई थी और बांग्लादेश द्वारा इस मुद्दे को भारत विरोध से जोड़ लिया गया था। इससे पहले वर्ष 1977 में भी बांग्लादेश के साथ एक समझौता, एक एग्रीमेंट हुआ था, लेकिन हालांकि यह विवाद हुआ था गंगा के जल के बंटवारे को लेकर, लेकिन फिर भी जल बंटवारे की समस्या का दीर्घकालीन एक लॉन्ग टर्म जो सॉल्यूशन था वो 1996 में हुआ, जब प्रधानमंत्री देवेगौड़ा और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना, शेख हसीना वाजिद के मध्य एक ऐतिहासिक समझौता हुआ और ये 30 वर्षों के लिए लागू हुआ और इसके बाद इसको लगातार आप देखोगे आगे भी बढ़ाया जाएगा। बेसिकली बांग्लादेश हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें बांग्लादेश की पोर्ट्स को भी यूज करना है और बांग्लादेश जैसा कि हम देखते हैं कि एक ऐसी कंट्री है कहीं बाई चांस चाइना यहाँ एंटर ना कर जाए, जैसे श्रीलंका में एंटर कर चुका है। तो भारत के लिए एक आप यूं कह लो मिलिट्री पर्पस, सैन्य पर्पस से भी हमें बांग्लादेश को अपने साथ जोड़कर रखना है ताकि चाइना की एंट्री इंडियन ओशियन या इंडो पैसिफिक में ना हो। नेक्स्ट पॉइंट यहां पर आएगा, भारत श्रीलंका के बीच भी मुक्त व्यापार या यूं कह लो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट या समझौता पहले ही लागू हो चुका है। या न, यह ना केवल दोनों देशों के लिए महत्वपूर्ण है बल्कि समूचे दक्षिण एशिया, पूरे एक साउथ एशिया के लिए एक बहुत अच्छा मॉडल है कि सारे साउथ एशिया के देश आपस में मिलकर एक फ्री मार्केट, एक मुक्त व्यापार को बनाएं या मुक्त बाजार, साझा बाजार बनाएं, जहां सारे दक्षिण एशिया के देश अपना सामान बेच सकें। इस मुक्त व्यापार समझौते को आगे बढ़ाकर वर्तमान समय में समग्र आर्थिक सहभागिता के समझौते पर भी विचार या यूं कह लो कि व्यू या थॉट किया जा रहा है, इसको और आगे और ज्यादा बढ़ाने की बात की जा रही है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। इसके अलावा मैं आपको ये जरूर बता दूं कि मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इसके अलावा थंबनेल पर भी पार्ट वाइज इस पूरे चैप्टर को आपको बिल्कुल, ताकि कोई भी टॉपिक समझने में कोई प्रॉब्लम ना आए और आपको बिल्कुल चैप्टर एकदम क्लियर हो जाए। तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में भी पार्ट वाइज और थंबनेल में भी पार्ट वाइज इस चैप्टर को पूरा क्लियर मैं आपको कर दूंगा। तो जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। मैं हूं विक्रांत, आप देख रहे हैं political science 90 plus marks.